बिस्मिल्लाइ रख्मानुराई मस्तनाम अलेकुम नाजरीन आप देखेंगे प्रोग्राम से टीए टेड मैं हूँ आपकी मेजबान अना यूसुफ उबिंदा आप सब लोग ठीक ठाक होंगे आज इद का तीसरा रोज है और बहुत सारे घरों में सुनत इबराहीमी की अदा प्रोपर तरीके कार है सुनत इबराहीमी की अदाइगी का हम सबने वो फॉलो किया होगा गोष्ट जहां जहां पहुंचाना जिस जिसका हक था क्योंकि हमने अपनी एट ट्रांसमिशन में भी आपको बारहा यही मेसेज दिया था कि खुदारा गोष्ट की तक्सीम के हवाल से जो एकामात हैं हमने प्रॉपर उस पे भी शो किये तो जरूरी यह है कि जरूरत बंदों तक पहुंच जाए और प्रॉपर जो है जुद्स का तरीके कार है उसको फॉलो किया जाए चलेंजी दूआ यह है कि अल्ला ताला हम सबकी सुनत इबराहीमी के अदाइगी भी रहा तो आपने एद अच्छी जोए की होगी और आज तीसरे दिन भी महमानों की आमत का सलसला जारी रहता है तो हम आपके साथ कुछ एद की खुशियां भी मनाएंगे और इसके साथ साथ कुछ बात करेंगे कि बक्कर मंडियों में क्या-क्या रॉनके रहीं और किस तर सारे लोगों को गयर जिम्मेदाराना रवया अपनाते देखा है कि घरों से अपनी अलाइशे उठाके इविन जो बैक दिये गये होते हैं उसमें भी नहीं गली के नुकर में फेंग देते हैं सो दो तीन दिन ये भी प्रैक्टिस बात देखने हमें आई लेकिन काम किया गया हमने देखा LWMC की जानिब से भी लेकिन क्यू के शहर में बहुत बड़ी तादाद में वेस्ट मानेजमेंट को ठीकाने लगाना भी एक काम होता है सो ये मिला जुला जुजान देखने हमें आता है सो हम चलते हैं जी प्रोग्राम के आगास के तरफ हमारे रिपोर्टर्स ने हमें जोइंग किया है अपने शों में वेलकम कहेंगे अस्सलाम अलेकम शाहिद सिप्रा साब और अली राम में हमारे साथ मौजूद है एद मुबारिक जी शाहिद सिप्रा साब से हम आगास इस तरहां से कर लेते हैं क्योंकि हमने एद के तीसरे दिन पर बहुत सारे लोग सुबा सुबा मंडियों का रुख करते हैं सो आपने कोई 10-12 दिन मंडियां विजिट भी की क्या सूरते हाल रही बिसमिल्ल्यार रफ़ाने रहें देखें सुन्त इबरहिमी की अदाइगी करने के लिए लोग मंडियों में रुख तो कर रहे थे दर्जा रहारत बड़ा और उसके बाद बारशें हुई और बारशें की वज़ाएं से इंताइगा रहे तो इंताही खस्ता रहे जो आपने बात किया कि तीसरे दिन लोग क्यों रुख करते हैं उसकी वज़ा यह होती है कि कीमते डाउने हो जाएगी और इस साल जो जानवर आप चाहे बक्रे की बात कर लें चाहे बैल की बात करें उंट की करें दूंबा च्छत्रा जो भी जिसके भी बात करें कीमते आस्मान से बाते हैं और जब भी गयो पारियों पर इस सवाले से बात हुई तो वह यह ही कहते थे जो उनको खाने पिलाने की चीज़ें हैं वो महंगी होती हैं बिर खसूस गंदूम होती है वो पिछले साल तो खेर बाइससु रुपए तेससु रुपए चालिस किलो के इसाफ से थी लेकिन इस तफ़ा वो चार हजार एगी उस पर ज्यादर महंगाई हो जाएगी फिर पैट कि असलाबाद है जंग है चन्योट यहां से बड़ा जानवर प्यादा आता है लोग आए लेकिन तीसरा रोज जो है वो कीमत उसी तरह रही हैं जो बेवपारी खरीद के लाया है उसने अगर जहां 10-12 दिन गुजा रहे हैं तो उसने कुछ ने कुछ ने कुछ ने कुछ ने यहां परक जरूर जो है वो पर्दा है कि पहले दिन यह चानद रात पर जो कीमत रही वो तीसरे दिन दाउन हो और इसकेवाद लोगों आपने अपने सुनत अबरहिमी तो यही ने लेकिन टीसरे दिन भी मर्णियों में कुछ जानुवर मजूद रहते हैं वो इन दार कर र क्योंकि मुझे याद है प्रिछी दफ़ा जब इदे कुर्बान थी तो मैं दूसरे तीसरे डूज डूटी पे था वहां पे तो हम लोग ने वहां पे डूटी की तो लोग मजूद थे और उसमें ज्यादार वो लोग मजूद होते हैं जो के लाहुर के अत्राफ में आस पास म जुँ अगर न को चारे के डालना थो जार एक स्पंडिचर आप में शामी चारे आप गड़ा इसे तो ने बवानन जबंगा जब जब הड definitive जो भी चीज़ आप उसके अंदर इस्तमाल करते हो लाइट इस्तमाल होती है वाँ पर पानी इस्तमाल होता है आपका हर चीज आपकी अश्जी खासी रखम जो बनती है तो फिर वह एक्सपेंट लिच्छर लगा कि जब वो जानवर को त्यार करते हैं वर इसके लावा जो उन आप चुटी क्योंके पहले कर लें तो फिर आपको एद के एक दो दिन आना पड़ता है अगर आप एद्वरे दिन ड्यूटी कर ले तो फिर अगले दो दिन ड्यूटी कर लेते हैं क्योंके सिर्फ आप से जानना चाहरी हूं कि आपके जितने स्पेशल इवेंट होते हैं वो घर से बाएदी होते हैं आपको या कि आपके बताताएं झाप या कि माश्व क मैश से मिला एंसे मिला नियूट्व मोरा हैं एछ शनुन्क एपिर३ette हम अहीं था हैं unpackा मुत्यट्राग मरादनी प्रवाहां प्रवाहिंट प्रोग्रत्वे जञ्स में हमने दो इतीच मार्वझ से टश होते हैं यह उस वक्त आ रहे थे, इनकी हाई रिंग, इनका क्रॉसुष चल रहा था हाँ, मुस्तक्विल में कोई ऐसा नहीं सोचा कि अपने बच्चों को दुबारा साफ़त जोईन किरवानी है हाँ, डिजिटल मीडिया के दौरा है, वो उनकी देखते हैं, वो उसकी तरफ जाएं तो ठीक है जो आपने जो पूछा है वो मैंने बता भी दिया है, आपको समझ भी आगए मैं क्या कहने वाला है लेकिन आपको लाक़ लाक शुत्र अदा करना करना कैंगे, इनसान आता कुछ करने के लिए होता कुछ है बल्कुल ऐसे यह और तो जहां पर आपको आपको रिस्क निखा हो वो होता है इसी डारे में मैंने सिखा भी इसी डारे से और इसी डारे में 15 साल गजार दिये तो कुछ तो वजुहात हैं और माशाला एक नाम भी है पूरे शहर में हमारी जितनी टीम है सब को लोग जानते भी हैं सब का अपनी-पनी बीट में एक नाम है यह सिर्फ लाइटर नोट पर बात करने का मकसद ही था कि हमारी लाइफ यह है कि आपके जितने स्पेशल इवेंट्स होते हैं वो आपको डबल ड्यूटी करनी पड़ती है अली ऐसे ही है आपकी एद है आपकी शबरात है यहां पर हमारे लोग जो है इनकी डबल ड्यूटी हो जाती है अली आपको क्या फील होता है जिम्मादारी है है समझे हमारी जिम्मादारी इसमी जर्नलिस्ट की फील्ड में तो हम इस फील्ड में आपको करनी बढ़ती है सिंपल से बात है आपको कोई भी सेक्टर उठा के लिए कि आप पुलिस का सेक्टर उठा के पुलिस बढ़ते हैं तरह पर हमारे कुछ शौब इसे हैं जहां पर हमें बजबूरी ओता है क्योंकि ये वो ही इवंट उटे हम लोगो ने अगाख करना हों को अगर अगर हम इतरो भी शुफिस गंटे चलना है। भी जोटनी हो प्रस्वीशन पीछुर में लोगों देखनी है। विट लोगों देखनी हैं, भी बाइट के लिए लोगों दीज़ चलनी है। बद्बुल देखनी है। तो हम नहीं कीजि़ेगेगी का देखें। दूसरा है। तो वो फिर मेरे रहेंग से नहीं तो यह वाकी नोट होता है कि जब किसी गर्मन्ट सेक्टर को या प्राइवेट सेक्टर जो के अपनी चुटियों का एलान करते हैं तो आपके अंदर एक पुझेसिव पनुटियों करते हो आप तजस्टो से यार इस पंदे को क्यो इतनी जहले सुई तन्खाहों में जो 35 फीसद इजाफा हुआ है मैंने का सही है सरकारी मुलाजमीन को तो अच्छा साथ सारा कुछ यह आप किसी सरकारी मुलाजम से पोछेंगा तो फिर आपको बताया गया कि यह इजाफा कितना है उनकी सार्वी नोगों के लिए तो क्योंकि पह आपने सेेलें पाइटी से उल्सक चाहिए चैनली आपना तो फिसकी नगार्ये पर शुक्षषण पड़ाते है उत्रयवर से इजातना के लिए और फॉश् कौने से जातत़ गएज़ativa को छेपके से बढ़ता है और फोगे सपने के यह साफ के जाति रही रही है ऐपना तो मैं ने लगता है घर बड़े ही सारा काम प्रख़ती तो मेरी जिम्मे एसकी है इस वी हुश्पूर नहीं फिलहाल काम नहीं है घर आप अब एचोटी है मेरी सासु मा को शिख रुटी है उनकी जिम्मेदारी है वह यह वह यह वह करती है यह तो अन्टी भी सुन रही है कि क्या कह रही है अब कोशिए हमारी उन से पी लोगी कि एक दफा यह ट्राइज रूर करवाए कि जो भी कुरुबानी का गोश्ट अगर भी भी पढ़ा होगा कुछ बनाने वाला यह साफ करने वाला तो वह आप से साफ करने वाला तो बना अब ही तो फिलाल कुछ नी बनाया लेकिन अब करका दिन चुटी का जेगा मैं बना तो अच्छे में मान भी ठालिये मेरे घरवालों को मेरे खिलाफ कराएंगे है हम वापस आजाते है पॉइंट पर अच्छा जी यहां पर एद्पेंड होनी की बात हो रही थी तो हमारे सि आपके स्पेशल इवेंट को इधर भी अच्छे तरीके से सेलिब्रेट करने के लिए इंतजामात किये जाते हैं अब आ जाते हैं जी एद के हवाले से तीन दिन ये जो है लड़ीमसी की दोड़े लगी होती हैं बावजूद इसके शहर में जगा जगा आपको आलाईशे न अबसल अडिया मामला है अशर्वा महारा हूब हारादी महां अबसला है अब गली महले में जाएंगे गुन्जानबाद इस एफ्यादारी ज़ें दो दीसमाई कुर्बानें मینाजर अगुरान से ले लें, मेनाजर अजहान समय अजरा में समय तर के अउट वोगोगा है यहां डेकहा है? वो इतन्हीं के तुरूप अगा हमालो क्रांटों आग्ट में प्होगया रहिक ही, अपबीजली के आप इसलिए एसलिए おचाहा है और आंते जहां खंबा देखा उसके साथ पहेंगे यहां यही रवज़ करता है यही मुनसून रहा और इसी तरह दूप मिकलती रही और यह तीसरा दिन और आप चार पाइं दिन जब गुजरेंगे आप देखिए का ताफून ऐसा प्यालेगा आपको लग पता जाएगा और L जब आप करते हैं तो बहुत सारे सवाली अनिशान होते हैं कि आप कैसे घोस्त मुलासमीन हैं जो तन्हाइ लेने हैं वह की दर है ठीक है आप अभी तक डेफिसिट में जा रहे हो आप एक कंपनी हो आपका काम है कि आपने एक रेवन्यू जनरेट करना है आपने अभी तक कि आप सालाना गर्मेंट से आठ बिलियन आठ अरब से नौर और रुट का एक गरांट जो आप लेकर लेकर लाहूर शेयर को साफ करते हो तो पर कहें का आपकी जिम्मा काम है आपके क्या आपने किया अब तक आपने अपने अपने कोई रेवन्यू जनरेशन वाला काम नही अगर गर्मेंट एक रेवन्यू प्लैन लेकर आती तो आप इसको इंप्लिमेंट करना शुरू करें सिंपल ची बात और जहां तक बात अने इडिक कुर्बां के उपर पहली जिम्मादारी हमारी होती है हम आम शेहियों की जिम्मादारी है लोग अपने दर से अलाइश उठ इड ज़ा एक जगाने लगाने के लिए हमारे मुफलिफ केमपस लिए वहां पर बैग ले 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 लेक जहां तक उनके प्री जो आप कहते हैं कि जो इन्तिजामात होते हैं उस हवाले से उनकी प्लैनिंग मुकमल है आप इश्टिहारात दे रहें आप बकायतों लोगों को कये आप बाह disappointing है आप मारे लेकर बाए हमारे पास हम से आप बैग ले ले और बाग के बाद अबाद आ कि जन्मादार्य कि कि टिकैर लगा ठीक है अगर आपने क्मस्तान जाहां जो बड़ जादांदा ले प्छैर थे होते हैं टो इंकी गर पन्ने निस प्रोई अर्ण वाल्टन रोड वाल्टन रोड शामिल इस जहां पर चीछिं colony only are gonna अइस कि WILH想िता glelaş वहां नहें नहीं, इसा पहर सियूँ और खो जारा भई इसके अंदर ना पैंके क्योंकि हमारा मौन सुन चल रहा है गाज हो चुका उसका तो बारशें ज्यादा होगी तो ये पानी स्टाक हो जाएगा पिर आपके लोगो घरों में पानी आएगा तो अलाशें जो आपके गरों में गूम रही हों तो ये नदी नालों के पानो जो नाले हमारे घुजरने बड़े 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 इसके अंदर ही कमजग इसको ना पैंके शौपर जोए बाकी बात आती है फिर इंतजामियां के ओपर अब इस एद के ओपर भी को पिछली एद को पर जोने की वर्किंग होती कि आप प्राइवेट सेक्टर से हैल फ्राइवेट गाड़ियां आप हाइर कर ले लेते हों प्राइवेट लोग हैर करते हों इन तीन चार दिनों के अंदर uniquely प्राइवेट यह आपको उतनी जो था सेंटर ऑ चैनला होना चाहिए है यही आप बलद्याती नमाइंदों को अख्तियाराद दे देते हैं अलिये हमेशा के तरह यह होता है कुछ निया भी नहीं है आपके पास एक्सपीरियंस भी आपके पास शहर के तमाम पॉइंट्स आप हो जहां हर चीज वर्किंग कम्प्लीट हो एक है के शहर में कोई भी कु काफ़्ों में वह बहुत ज्यादा है अमलन वह बहुत काम है इस पर आगे हम लोग मार काते हैं कि आप अपनी के पैस्टी जो है वो सही मानों में जो आप सरकार से पैसे लेकर आप करते हो वह आप अपनी पूरी करो और अपने जो एक सेक्टर मुटिप बनाये हुए हाँ जुनियन के अंदर उनको आप मुठार्रक करें। ताके वो आपको हर तरह की रिपोर्ट करें। वहाँ सेमेट मेचे मठीरील उठाएं आपका अंदरून ए- लहॉर के अंदर उनका सैटप है। भी जुक्त मजबूस सैटप है तरही। तो उसमें यह लोग बहुत जादा मुठारत होना पड़ेगा और दूसरा गर्मन्न अगर स्ट्रिक्ट होएगी न वो अमने मिसाले देखी हैं जो जो काम करवाना चाहा है वो कर नजर आया तो बिल्कुल आपने सही का ओपर से डंडे की बहुत जरूरत होती हमने ब्रेक लेन करते हैं लेकिन वो मैं सिलसिला इसलिए नहीं चोड़ी कि यह मेरे उपर दुबारा आ जाएंगे ब्रेक के बाद आते हैं वापिस खुश आमदीद एक बार फेर से कहेंगे सो अब हम बढ़ते हैं जी कुछ खाने पीने की बात कर लेते हैं शेयर में सफाई इंतिजमात की बात होगे शायद सिप्रा सब खाने पीने के शौकीन है बहुत ज्यादा सिप्रा काने पीने का शुकी है नहीं कुछ रही हूँ फिटनेस भी तो नहीं कोई भी मीट जो आप मीट की डिश है ना गोश की डिश आप इस बंदे से पूछ ने कि क्या कौन सी बोटी खाने वाली है लाहर ये वैसे नॉमली इस तरह के खाबों के शोकीन होते हैं शायद सिप्रा साम देखें जितना असला और में होगे हैं अब बंदा हर बंदा बंदा बोश्क खाता है वोटी कॉन सी खाने माली है वो इससे पूछ इन यह बंदा यह बंदा डिस्ट्रिबूशन के उपर जो हुआ हुना हसन नहीं करता है यह बंदा सिर्फ देख के उपर पास अपनी मर्जी की बोटी निकार और फिर अले कर बताएगा मुझे भी बाद मुझे भी बाद मुझे तजर्बा है यह बोटी का यह चोड़ने इसको खाने की नहीं है अपने साथ साथ अच्छा पाना मेरे लिए भीज जाएगा अगर आप सिप्रा के साथ आपकी कंपन अगर आपकी किसी इमन पर चले गए और किसी दावत पर चलेगे तो आपकी मुझे लगए लगे है तो आपकी किया अपना थासूल है मैं तो हमेशे हैं कहता हूँ के मतन कुर्मा हो और मतन पुलाव हो ओ देख देनाली बाय का मन मी चासे तो रिख दिज जा जागा ऑगा ठ में तोड़ा साहत भी खींच के रखते हैं तो आज कल अपको बता है मौसम भी कुछ ऐसा है एद पर स्पेशल क्या फ़माइश तरह भी आज़ पर एज़ कहने कोई फाइदा लाग रहता है जो हमारे बदेश घर में अगहां बरहता है के में युदी एक में अंदाजा ओर में ऴरी दोने से glor algumas था लिवा मारम है. लिपने दो धुस्के पर लुति है? आपर रुदी एक घली फुपलाओ बना। दो अविछा थे चूह एक के आशसा यूद.. इसे कुछ लोग कम पसंद करते हैं ऐसा तो कोई इशू नहीं आप दो लोग के सादे हैं ? नहीं है कम झाता जाता है दो नहीं। आपने एक तो ज्यागा रोस्त कि जाती है विद्धति बादा भी आ जाएएगे लिखन कर रहा है कि रख रहा है करrils ज escuela जाया है , आपने ज्यादा को खाना भीन आपने रोस्त पूरा साल बाण घए alors को खाएंग जिसना के युल में नगते है है उसके चेंज होना चाहिए भी हमारे हाद है कि घुर्पानिका गोष्ट खाने लगए लगते हैं तो मिसाला जान की तरफ चले जाते हैं तुसी कदी पकाया दो तॉन पतऊ होगा रुपा है तुछ भी एसनद पतो होगा जिना गर पकदा होगा नहीं दो आलो नहीं जी हुमारे एकार भुस्जारा है। आप अपने तो पॉछल होरी नहीं एक आप स्था नेठी है। यहां नहीं कि लिवस्फों पाना लेती हुदा मांप जाए। मैं खालो जाए। भी हुद दो जाए रिकाम लेती है। अब बनाया है यह नहीं अच्छा घटारा न हम इंशाला आपको बदू करूंगी आपने आप चाया बना लेटीयों, नश्छा भी नाश्ता भी अली मैख खाना भी बनाले तीए और न फिन आप लोगों को अगर आप खाना आप अच्छा आप लोगों को अब अन्ड प्यास और आज यह मैं कर नाएक से कारला को लक्सी मक्कंना कप राथा मेरे लिग भुजिया बनवा जलिए है इद बन सब्सक्राइब मुझे करने को बदा कारने का एक हुए है खाने पीने के शौकीन अफरात कुछना कुछ बनाना भी चानते हैं तो कुछ बनाना जानते हैं आप याण नहीं? नहीं यह जानते हैं नमकीन घोष्ट जाजमी ट्राइ करें तेक अगर आपके बड़ा जानवर है थो पुक्ति पड़ः रहार सुद σταय है। उसके बड़े हम एफ उसके माने उसलिए प्रथी म संहे है थीज़ अपने हिस्याथे इ प्राइब एंग, वर दो इनका रुट इ मामे रीज़ी नियोरत कंडा क्यों है। आपको हैवी होने देगा, सुकून से खाएं, मज़ेदार सी डिप या सॉसेज आप साथ लें और वो एक दफाद लाजमी ट्राइग करें आप रोस्ट कर खाते हैं आप तिक्क्या बना के खाएं जो दिर्क्राइग लेकिन नम्कीन गोष्ट जिनके बड़ा जानवर किया वो आपने गोष्टास में चले जी अली कि आपने ये रेस्पी जरूर ट्राइक करनी है और आप लोग अच्छी तरह से एज इन जोई करें खाने शाने खाएं अपनी सेथ का भी ख्याल रखें और मैं इंशाला में खाना पेंडिंग रेगा इंशाला आपने तस्वीर बेजनी जब आप को चीज खाना बनाएं जब आपको चीज खाना बनाएं जब आपको जूइन करेंगे एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक वन्स अगें प्रोग्राम का हम जी सलसला आगे बढ़ाएंगे और हम बात कर रहे हैं कि एद हमारे रिपूर्टर्स किस तरह से गुजार रहे हैं जिन्होंने स्टूडियो में फील्ड में और फिर साथ साजी ऑफिस में अपना टाइम स्पेंट किया कैसी उनकी एद गुजरी आमिर अजा कान साथ हमें जॉइन कर चुके हैं वेलकम करेंगे असलाम अलेकुम एद मुबारिक आमिरे कैसी इद गुजर रही है गुजरी पहले दो दिन कैसे रहे कुर्बानी किस दिन की और गोश्ट इतना खाया गोश्ट तो ज्यादा नहीं खाया जाता आएद के दिनों में कुपे कुर्बानी हो रही है और इस तफ़ा मेरा तो यह था कि एक बड़े जानवर में हिसा डाला हो तो सची बात करने चाहिए उस तरह से बक्रे नहीं थे तो जिनके हां हिसा डाला था वही पे कुर्बानी हुई और आपको पता है गोश्ट के साथ आप फिर उस तरह से धिंगा मुश्टी करते हैं या करते हैं तो कहने का आपको उस तरह से ख्याल नहीं रहता है जिस तरह से होना चाहिए वो ठीक है एद के दूसरे दिन जो है वाप डिशिस बगएरा बनाते है अपनी मर्जी की यह गैस्ट आ जाते हैं आपकी तरफ और आप चले जाते हैं तो दूसरे दिन सिस्टर की तरफ चले के खाना महां खा लिया तो खाना कम खाया जाता है गुर्स इतना वह स्वाना बन जाता है आप क्योंकि आप एद ना खुशियों के तहवार है और इसमें ऐसे ही है मिल बैठने का भी बहाना होता है फिर एद का जो क्योंसे मिला है तो होते हैं आपके माले में अव्के आपके शिंग कुछे इन इस अपते हैं अमेर भाई बीज़िया happy छुकर अलह मीशिक्वत अ कर माने रह से नहीं इस तरह से नहीं था के जिल इसवर गोश्ट का ओए कर घली बात ये हैं क्युक्य और शोल्पानी वहिल् अपने सुसराल में करनी थी, तो मैं तो कर पे नहीं था, तो किसी को क्या गोश्ट आना था, क्या गोश्ट जाना है, दूसरे दिन सिस्टर की तरफ और आज आज आपके साथ, तो बहुत सारे गिलेशिक वे सरफ एद गाह पर ही हो जाते हैं कि आप मिलते नहीं हैं, इस तरह क ही हैं जाना था, तो लेकिन उनके अपने काम अलग हैं, इस दफ्तर में तो आप उन ही उस तरह से दखल अंदाजी उनकी रही, अपने वो पंजाब को देख रहे होते हैं, लेकिन ये जरूर है, कि उनकी इज़त से हमारे इज़त में बने की ज़रा है, तो मैं चारी हूं सफाई के हवाले से अपने अपने अलाकों में क्या इंतिजामात दे के, कैसी रही LWMC की कारकरदगी, कम असकम दो दिन आपने देखा, कि अच्छा काम की है, आप बेहतर काम की है, ठीक है, अच्छा काम तो खेर, इस लिए नहीं हो पाता, कि हम अच्छे नहीं हैं, अली न आपकी जिम्मेदारी है, कहीं इसलाम में यह नहीं लिखा हुआ, कि गंधाब डालेंगे, उठाएगा कोई और, चलें, गवर्मने ने दारा बना दिया, हर घर के बाहर वो एक अहलकार नहीं दे सकते, यहामें भी पता है, आप यह तो करें, कि वो जो डंपिंग साइट्स म हैं, वो दिये गए, और जिस सुसाइटी में मैं रहता हूँ, वहां खेर, सुसाइटी वालों ने भी कुछ बंदबस्त का रखा है, लेकिन जब मैं शेहर से गुजर के आया हूँ, तो आज भी खाली प्लाटों के अंदर आप तौफन पलारें, आप भी कुर्बानी का अजनालिकर प्लाटों भी काेता हैं, बार्तों के अंदर को अगर कारने ृष्ट के इस जगर लोहे के बाकस, डिन्राट काम कर रहे हैं, तो स्टेश में थोब वृहां के पनाले केडिये आपके लिए आपक लिए काम कर रहिए हो और आप अनसे हम तो यह भी तावन ही बात की कोई नहीं है बिल्कुल आपने भूज अश्राविके हैं कि जो लोग काम करें हैं उनको पका और कर दें ह्यों कि अभी भी आप ऄयरमें गोश्त में वाफरतदाद में हैं आप उसको पकाएं और आप उनको खिलाएं आप देखें कि अल्ला ताला के हाँ आपकी कुर्बानी का दर्जा जो है मजीद उपर होते हैं तीन दिन से पहले कि अगर हम कुछ बात करें क्योंकि आपने और शाहिद सिप्रासाब ने शोस की ह बहुत बुरे इंतजामात रहें इंतजामात की तो बात महंगाई से भी लोग परेशान रहे फिर बारिशों की वदासे ब्योपारी परेशान रहे सो ओवराल कैसे देखते हैं आप मंडियों के हालात को जो हुआ सो हुआ उसको छोड़ दे एक प्रोग्रम में बड़ा मज़ा है मज़े शाइसी प्रा के पास पचीज जार प्यार प्यार प्क्रा लेना तो हम ढूंड रहे थे धायलाक वले जानवर का पचीज जार पांच ला अगर गल सुने एए शेर पचीज जार थी भीवी लब सकती है पक्रा नहीं मिल सकता अचा यह एक दाम से खुद भी इस तुप्रा तो मैंने उसको फिर वजाफ की मैंने का बासमा पांच जार निकाखा पांच जार बिद का ठीक है पांच पांच जार के दो गवा और पूरा हो जागा अचा यह उस वक्त बाद में कहता है इस वह प्रोग्रम का आर भी चलना उन्द है लेकिन गाल दसना तो अनू यह मोल विला पांच जार बाई सकता है मेरी बीटे जानी उनने वह भी पैसे बचा ली तो अब यह एक जगा पे हम सर्गोदा से आयोगा ता ब अब 25 अर शाहिज सिपरा का है मैंने उसका लगा दिया लेले का 25 तो शाहिज सिपरा का कहता है एए आजी साब तो तो उसे जार्ते पर करते देख वह 25 अरधा है अच्छा में अब मेरे लिए वह प्राम था है उस सुरतियाल कर सुमाल मा तो यह इस प्रोग्राम की अच्छा, वो मुझे कह रहे तुम मेरे मजाग कर रहे हैं पती हैं इस तरह की बात है तो शायद सिपरा कें ने खुण आपके चाहब अच्छा पट्राइब यह नहीं नहीं चाहते हैं कुछ अबहुत अच्छा भी है। यह बड़ा आपको ड्वांटी ना सिर्फ जानरों कि अभी जो घोष्ट की पहचान वो बता गें खाने पीने में के कौन-कौन सी बोटी उनोंने खानी है मैं तो भी सुनके परेशान है अब अब खारा होगा है शाह पुरकांजरा में हम थे तो दो शरीफ लोग ना बक्रा ख अब जब गरम हो गया तो शाहिज सिप्रा साइड भी हो गया अब वो मेरे साइटी जब कर दिया अब मैंने का यह जिग्गा है भाई मैं खुद देख नहीं तुसी मेरा गाह खराब करने तो इस तरह के बाते करने रहा आपको पता होता है यह शाहर के लोगों को और उस तर कि रेकर चलते हुए कि बच्चों को कुर्बान ने जाना कि रगर ख्रीदाने के लिए नाा लेकर जाहें लेंद जेंगे जो अब बह्त अब हम अपने वालद के साथ तषाथ जए करते बिए ऑक्र रहों को मेरे ज्मांड़ कर आज वह मामूं को भी हमें हैं कौन सा जाना ल जासे नहीं किया मैं आउस्कृडल में था लेकिन इसके साथ बड़ी जादे इसके साथ बड़े मज़े-मज़े की चीज़े हो जाती है बड़कुल उंट के वाले से बहुत सारी चीज़े जो दिखी और ये चुलबुला सा प्रोग्रम होता है तो हम उसमें ये करते हैं के लो एडिटिंग में बहुत सारी ऐसी चीज़े काल भी देते हैं मेरा ना अठाइसमा साल है जनलिजम के अठाइस साल हो गए मैंने बड़े-बड़े सियासी अथरे जानवर जनलिस्टों के सामने आकर बिल्ली बनते देखे हैं बिगी बिल्ली वो बड़ी बिल्ली नहीं तो य पर जानवर जनलिस्टों के बचने लोग यह नहीं बचता किसी से यह पकड़ लेता है आज आज आपने एद वाले दिन भी का कि छोड़ना नहीं है नहीं छोड़ना क्या है इशारा कर दिया आपने पूछा तो मैं यह भी बता सकता था कि इंतामात बर खराब हैं लेकिन अ कि अवर ओल तुम दिखाते ही रहे हैं रिक्वेस्ट में जरूर करूंगा और गवर्मेंट पंजाब से और हमारे जो जितने भी कमिशनर हैं डिप्टी कमिशनर जैसीज हैं यह चंद दिन के महमान आते हैं लोग यह और इनके मालकान बलकुल चंद दिनों के लिए इनको ज इस लिस्ट के मताबिक जैनी 24 गंटे जानवरे के लिए पानी जरूरी है चारा जो है चले वह तो एक महंगा बिकना और बात है लेकिन पानी होना बरा जरूरी है यह ऐसी चीज़े हैं यह तो बनियादी जरूरी है और इनके आपने दावे भी किये लेकिन क्या आप आज के आपकी इद अच्छी गुजरी होगी आगे भी अच्छी गुजरी होगी खाने शाने खाएं इद को भरपूर तरीके से एजोई करें जी स्टूडियो में आपके एक बार फिर से खुशामदीत कहेंगे कुछी इद के हावाले से तो गुफटगू हमने कर ली लेकिन बहुत एहम गुफटगू करना भी बाकी है और वो एहम है जी आपकी सहथ हावाले से जान है तो जहान है लेकिन खाना पीना भी मैं कहती हूं के जी हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है खाएं पिए एहतियाद करें वो एहतियाद क्या है वो मैं आपको बिल्कुल नहीं बता रही हमाएं साथ डॉक्टर इस्रारूलहतूर साब मौजूद हैं जिनको हम अक्सर आपसे मिलवाते रहते हैं और आपकी मुलाकात कराने का मकसद ही होता है कि सिर्फ और सिर्फ आपकी सहत हमारे लिए तरजीहात में शामिर होती है कंसिल्टेंट फिजिशन है जी माहरे इम्राज मेदा, जिगर, शुगर, हैपिटाइटेस अल्लाँ ताला हम सबको महفوظ रखें महفوظ रखने के लिए गाइड-लाइंस क्या हैं वो डइक साफ शेयर करेंगे तो बढ़ते हैं डॉक्साब की तब Assalamu alaikum Eid Mubarakik अब्ध-बारिक जी बहुत बहुत शुक्री आपके वगए लिए भी बहुत शुक्री जी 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 घुज़री आपके लिए भी कैसी गुज़री Eid के लिए लिए अलम्दलीलजी मसूफियत मसूफियत बड़ी इद है, लोगों ने गोश्ट खाना भी है, इहतियात क्या क्या होनी चाहिए हर दूसरे बंदे को हाई ब्लड प्रिशर है, हर दूसरा बंदा शुगर का मरीज है, हर दूसरा बंदा जो है वो हम देखते हैं मेदय का मर्ज जो है, हर बंदे को लहा कर आज कल खाने ही और हपस का मौसम भी है, क्या इतियात होनी चाहिए, डॉकसाब? देखिए, सबसे पहले तो यह है कि इदे कुर्बान एक फूड फेस्टिवल की तार पे भी होता है, और उसमें महफिलें जो हैं, खाने के इर्दिगर्द होती है, तो इसमें तो कोई इतराज में ही है, एक हो, और है, कुछए, पेट, मर्स, मत्री टी, टार है झाच्टिवल टार, यह रते हम्तिया करी जाहिए, वह शोईन का इतियात है, जो जो बेतियात एंस करना है, इतियात है, कि सबसे पहले छूटियों के दिन है, तो जो सोने जाँने का ममूल डिस्टरब लिदाब नी कर न यह तीन ताइम कही लोग खाते हैं, तो वो उसको ममूल को बनाएजहे नाश्ताइ ग्हाराँ मुटे हो रहा है, राध अपर का खाना पाँछ बचे और रात का खाना यह राध बारहपचे हो रहा है उरता ईद के तीनो दिन में से यह कुछी है तो इस पुराने ममूल को फॉलो करने के कोशिश करें तो बिमारियों से बचने का एक जिलिया ये भी होगा तीसरी बड़ी चीज है कि फूड पैटर्न फूड पैटर्न देखें करुबानी का गोश्ट राम गोश्ट से डिफरेंट होता है उसे गोश्ट रा फरावानी से वेलिबल भी होता है तो उसकी कुछ चीजें बदल जाती है ये जैनवर आम तोर पे बड़ी उमर के होते हैं इनको अच्छी तरह पकाना जूरी होता है इस पे चर्बी का अंसर ज्यादा होता है इसके लावा जो हम तेजी के साथ थोड़े वक्त बे जढ़े क्हाने की कोशिश कह रहे होते हैं उसकी वज़से बढ़ा होता है परॉपेशनल किसा ही नहीं होते हुटे तो हड्यों की कर्चियां बंती है कर्चीयां ज्यदा होती हैं जल्दी से कहा रहे होते हैं और उसके नतीजे के तौर पर गले में, खुराकी नाली में, मुह में और इस तरह के जखम बनने और बाज वाज वकात हटी अटकने का और वो एक लाइफ सेटिंग इशू है और हॉस्पिल्स में आम तर अफ्वीजों की इस सूरत हाल के साथ भी सही है तो इतियाद के साथ खाएं, चबा के खाएं, सकून से उजॉए करके खाएं लेकिन जो बेसिक चीजे हैं उसमें यह है के सिफ गोश्ट ना खाएं उसके साथ शामिल करें पफल को, सबजीयों को गर्मियों के दिन हैं, हबस के दिन हैं तो लीकृट इंटेक बढ़ा क्या हाई बलड प्रिशर के मरीज जो हैं वो गोस्ट बिलकुल नहीं खा सकते हैं क्योंके बड़ा गोस्ट का जाता है कि जी उनके लिए ज्यादा नुकसान गी होता है ठीक इसमें दो चीज़े हैं जी एक तो ये जो अभी हमने बातें की हैं ये मोमी हदाया आते हैं हर बंदे के लिए ज़ efficacy के जविदे के बिमार है नहीं अन्दुरूस्त है किसी भी उमर का है उसके जरूरिया है कुछ ऐसे लोग हम जो दाइमियम्राज कश्कार हैं धुन कि आफने बात कि शुर है बल्लोड पिसर है उरी कैस्ट के पेशेंट किडिनी पेशेंट एंट के पेशेंट एंट इफ D senate तुर दिल के मराज के लोग हैं ये वो लोग हैं जिनको इन अमोमी हुदायात के वा रुछार्याइथ की जरता आए पर्सका लें। जुरी के सरियत का पड़ी उर्य धुर्ड़ को मनई है। जुरी के साथ पड़र और कलेजी का गोल झीॠायमिल है। इसी तरह तरह ये रेड मीट के जिर्म Hahn video को उता है। बक्रे का हो। गाया को जिसका भी हो। तो उसमें उर्गन मीट खास सरेे। उसकी लेड्स के अंदर चर्बी होती है ऐसको एफ बीफ के आग dejar उसकी कोलस्ट्रॉल के पेशेंट्स हैं। जो हार्ट पेशेंट्स हैं। उनके लिए ये गोश्ट ज्यादा मिगदार में खाने से बैलेंस टीP होने का लोग पता क्या करते हैं अब बरियानी बनी है प्लाव बने उसमें भी गोष्ट वैसे भी गोष्ट का सालन और फिर आपने बार्बी क्योंकि शूरत में भी अगर बनाया तो वह गोष्ट है यह अप्शन्स में और कुछ नहीं होता ना वैल कुछ फूट का हैं सैमी कुछ अपान आया सेब्व बी करना वो तो नुक्सान देनी होताँ नुक्सान देनी है लिकिन के आंग गोष्ट को वारा महिने हम कहा रहे होते हैं उसमे अगर उसका का टाइम जो है को कि का अगर 10 मिनट है तो इसमे हमेशा है 15 मिन जोट ही क्पूट हैं सजी उसमे उमर भी ज्या एक्षिन कहते हैं गोश पे नहीं हुआ होता है उसे गुर्बानी खतम ही करसाही सब देर से आये थे उसी वक शुरू कर दिया है पकाना तो और उसको हाजमे में दुश्वारी का सामना होता है क्योंकि प्रॉसेसिंग जो है जिवा ओने के पकाने के दर्मयान थोड़ा हाट पिशेंटस मुमी तौर पे ठोड़ी मिगदार में चकने कि अध्या तक गोश ले सकते हैं लेकिन वेलकुक्त हो थोड़ी मिगदार में हो आप दूवाईयों के मामूल के साथ हो और सिफ गोश न हो तर्फ गोश न हो रिए मेदे के मरीज ओं के लिए मेदे मेदे के मर इसके साथ अलसर की कहफियत के लोग हैं तो यह वो लोग हैं जिनका बैलन्स दवाईयों के साथ लाइफस्टाइल चेंजिस के साथ पहले तो ममूल के मताबिक रहता है लेकिन जैसे ही इसरह का फेस्टिवल आता है जिसमें फूड सेंटर एक्टिविटी होता है उसमें वो ख जाले तड़के लगाए जारे होते हैं जाले वो वो चीजें जो शायद 12 महीने नहीं इसमाल हो रही होती है वो चीजें वो डिशिज पर ट्राइए होती है तो जलन का मेदे में जलन का पतले बखान नापेट का फारा और इसके साथ लूस टूल और गर्मियों के मौसा में स आपनी नहीं ज़ारे हैं और करू टूर कि कोलिस्ट्रॉल का और फट्स कांसर बहुत ज़ादा होता है कि pen county और इसके लावा हम देखते हैं बड़े जानवर के लूग पाए बना रहे होते हैं इसके इस चीजें किस हुएं तक आप क्षा सकते हैं कितना तक ताइम क्वा सकत कितनी कॉंटिटी में खा सकते हैं? देखें पाए और सीरी और पाए और इसकी तो तियारी के मिराहल एक तो बहुत हाईजेनिक डिमांड्स उनकी हाई है नमबर टू इसके साथ इसमें कॉलिस्टरॉल का और फैट्स का अनसर बहुत ज्याद होता है क्योंकि में लिए उनी चीजों से अखस किया जाते हैं तो इसके पगाते हुए एक्स्टा चिकनाई जिसम के दर जारी होती है अगर इसके साथ सोने पर सुआगा अगर आगर अगर आगर आगर अगर आगर आगरा कॉल डिंच इसमाल का रहे हैं नान इसमाल का रहे हैं लेकिन पूरे मील के तौरबे ठीक नहीं है लोग आपके मुखालपत कर रहे हूंगे कि आज भी हमें चखने के लिए कह रहे हैं एक आदा दिन नहीं फिर हमारी अगर चार-पांच दिन यही प्रेक्ट्रिस रहती है तो फिर अल्टीमेटली आप बिमारी होते हैं इसलिए यह इहतियात आपके साथ शेयर की जा रही है डॉक सब घी बहुत ज़्यादा और आइल बहुत ज़्यादा हम अपने खानों में इस्तेमाल करते हैं कुर्बानी का गोश्ट खुला होता है और इसको हम बनाते भी फिर दिल खोल के ही है डबे के मसाले लोग इस्तेमाल करते हैं खुले मसाले भी घर वाले डालते हैं वो हम उसको फाइदा अपने आपको देने के बजाए गोश्ट पुर्टा नुकसान पहुंचा रहे होते हैं देखें कम चिकनाई में पका हुआ खाना और वेल कुक्ट फूट हो तो यह प्रोटीन डाइट है विछ वेरी गुड फॉर हेल्थ लेकिन अगर हम उसको एक अच्छी चीज को बुरे तरीके से तैरी के प्रॉसस में एड़ आन कर चीजें उसको खराब कर लेते हैं वो हाल थालोड रहता वनहेल्दी होजाता है यह जो प्रॉसस है अगर यह स्टीम किया जाए उसको एक बॉल साथ वनधर चाशन और वनधर मीट और वनधर फूर्ट शिया अवल करके लिया जय तो बड़ा है वीयल होगा उसके साथ कोई इंग लेनी है तो गर्मियों का मौ या खाने के साथ दही का इस्तेमाल कितना मुफीद है आजकल के मौसमे क्योंके कहते हैं कि मेदे के मजीजों के लिए बहुत चीज है इसमें बेसिकली हाजमे को प्रमोट करने वाली चीज़े होती है तो अगर ये इसमाल किया जाए और आजकल गरिनियों का मौसम है इसको लसी की सूरत प्रिकार लिया जाए है वैसे तो ये एक अच्छा अल्पिनिटिव है कोल डिंग्स के बहुत साथा खाना कहा के लोग समझ कर सकते हैं कैवा ग्रीन टी यह कोई भी कॉफी है वैसे तो हेल्दी हम इसे ड्रिंक समझते हैं इसलिहाज से कि ये तिदाल के साथ ये एंटी ऑक्सिदेंट साथ इसमें और ये जिसम के लिए मुफीर है लेकिन हर चीज़ की एक्सेस पुरी है मतलब बहुत हॉट लिक्वि करती है तो वह थर्मल इंजरी जो है इटसल्फ जो है वह एक जलन और सोजिश का बाइस हो सकती है इसलिए इतिदाल के साथ ये चीज़े सारी ठीक हैं कहवा भी ठीक है लेकि इसको ये प्रॉसस इस आजमे के प्रॉसस को बढ़ाने के लिए नहीं वैसे ओवरॉल से तर्सा लोगो ये लगता ना जितना मर्जी खा लें आप एक लेमन और कहवा ले लें तो बस फिर आप मजीद भी खा सकते हैं ये सब चीज़े डिसक्स करने का मकसद यह है कि आप अपने फूड को इंजॉई करें मीट को इंजॉई करें लेकिन इतिदाल के साथ खाएं सहत मंद र और आपने डेली मामूल को उसको फॉलो करते हुए अगर आप खाएंगे इतिदाल के साथ तो सेहत मंद रहेंगे बजाए इसके है कि इस एद पर आप खाते खाते हॉस्पिल में डॉक्तर्स के पास पहुंगे नई जी बड़ी इद है इसकी खुशियां बड़ी होनी चाहि थांक यू सो मच नाजिन ब्रेक के बाद आपको जॉइन करेंगे तो नाजिन आज की हेल्दी टिप के लिए हमारे साथ हमारे फिटनेस ट्रेनर वकार एहमद मौजूद है ओवर तू यू वकार आज मैंने में वकार इशाद आया है मैं फिटनेस इस्ट्रक्टर आज मारे साथ मुझूद है नादिश आज मैं इनको करवाँगा लोड़ बोड़ी अपर बोड़ी और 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 एंड को ठीक है सबसे पहले तो आपने वर्काउट स्राट करने से पहले आपने अच्छी उसके बाद आपने बोड़ी को डौन करने है है हैंड स्ट्रेट यूँ अब सीधे खरे हो जाएं बोड़ी को नीचे लेकी जाना है ये फिर सीधे खरे हो जाना है हिप के पिछे हा रखना है बोड़ी को पुछ करना है बैक साइड फिर डाउन फिर आप फिर आप थ्री टा अब सबसे पहले हम लगाएंगे स्कोर्स इंटू हैमर और साथ शूल्डर प्रेस्ट ठीक है वेट बगड़ने सबसे पहले आपने लगाने स्कोर्स वान तुर स्टैंड़ देन हैमर देन शूल्डर प्रेस्ट वान एपने लिए लगाने लुट फिर देन लगास अनर धने समा नीचे जाना डाूर फिर अप फिर हैमर फिर घखर प्रेस्ट देंड लुट है यह greater फैर इसको लगाते हैं अपने यह वेसं कास्तोब neural पर देखना है कि अगर तो आपके पास गर मजूद मेजूद तो पिर आप इ सेट एग रएंपसक्तु है before observation ब्लकुर रएट रचाहिए अब बैयाइट को सीधे एग है पढ़ को सीधे करें ए बिल्कुर अब अब निछे स्लोग जाना है चले शलोई डाउं अब ले यप डेन हैम्मर फ्रचोलर पैसग ये अपने बटी वेट को कैसे यूज रजय को लगाना हाँ त्राग बिशिंश ऌड़िड़ के बाउने लाई खीरा जार standard आप आप थाट ना सबसे बहुले इसफील है शीदे हने चारे फैपना का विश्य को ब Dabei organ 1 then slowly down. 4 then 2 3 एपने इप arrivकार है, 3 On- थे जएड करने है इसे लगाने से आपका बोडी वेट और बोडी यंगल, डोनीचेजे आपने अंपने अपने इपने करती हैं, निए उनए बैटे को पर दोनीचेकर है अर्डीक दोनीचेजी ठीक अब नहें ऑगा Cathy कि अब आपको पताऊंगा कोड़ वरकाउट जो कि आज काल गया इशू है कि कोड़ कैसे कम किया जाए जो लोग कहते हैं कि सब कुछ खाते हैं और आपका वेड काम हो जाए जब से बड़ा जूट है ऐसा पोसीबल नहीं है विद आउट डाइट कोई भी चीज पोसीबल नही उसके पार आप लगाना स्टार कंच वान टू आपने यह नगाते हो इस चीज का फास क्या रखना है कि जब लैग रेस करने हैं पुछ करना तो आपने जेल करना है वान टू टू ट्री यापने ट्वल ट्रेपटिशन लगाने है इस साइड में ठीक है बोडी पोस्चर को आ आपका मुसल हिटनी होगा आपको रजल्ट नहीं मिलेंगे ठीक है ट्रॉल ट्रेपली साइड इसके बाद आपने लगाना है अपर बोडी ठीक है शोल्डर प्रास उसमें आपने लगाने है पंचिंग स्टैंडी पॉजिशन में ठीक है सब से पहले आपने खरे होना है उसक आप बोडी को आपने सीधा रख बास यह आप उपर की तरह पुश करना है पंचिंग पॉजिशन में यह यह एक्सेज़ ऐसे एक्सेज़ है इसमें आपके अपर बोडी के रेल डाल फ्रंट रेल डाल और साइड यह तीनों चीज़ें आपकी हिटोएंगे इसमें त्वेल त्वेल इस्टाइब थोड़ा सेप को डौन करो ऐसे एसे ओके डाल आपके डाल आप आपको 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 निचे रखेंगे बेट को अब आपको पिताने जा रहा हुआ हैंगे साइड स्ट्सेप्स वह आपने कैसे करने क्योंकि यह एजी एक्सिएज आप गर पे इसको कर सकते हैं जो फी मेल हैं जिनका ज्यादा बोडी बेट है वो इसको गड़ पर कर सकते हैं एक बहु आपने स्टेपर पर रखने है ठीक है दोनों हाथ कमर पर रखने पर लगाना आपने यह यह वान टू थ्री आज़ यह सबसे इज़ी एक्सेसाइज आप और इसके बेनिफिट ज्यादा है यह ओड़ बोडी में से फैट बंग करता है ठीक है जो लोग हैवी वेट आइ जो लोग वर्काट करने जीम जाने से बागते हैं वो अपने गर पर यह एक्सेसाइज यूज कर सकते हैं और इसका करेंगे जिनका बोडीवेड नॉर्मल है उसको वो तेज़ करेंगे ठीक है ओके डन इसके बाद हम लगाएंगे साइड दूमर जो कि अक्सर लोगों का इश्य होता है कि हमारे उपलेक्स कैसे कम हैंगे परेशान रहते हैं लेकिन उनके लिए सबसे बेस्ट सबसे पहले आपने सीधे खड़े हो जाना है वेड को पकरना पाउं को सीधे रखना है और साइड करने ठीक है साइड करते होए आपने यह चीज़ याद रखने है कि जब राइट साइड पे आना तो राइट साइड करना पिर लफ साइड पे जाना तो लफ साइड पे जान इसको लगाने से आपकी ये दोनों साइडें आपकी इंशााला खतम हो जाएगे बिलकोल जैसा आप चाहते हैं वैसी हो जाएगे और ये सबसे अच्छी एक्सेसाइज़ है उबलीक्स की ये साइज़ की प्लांक पुछिशन में बटरफ्लाइ किस्केश है यह भी हमारी साइड्स की एक्सिसाइज और बहुत ही बेनिफिटाइज और बहुत ही अची एक्सिसाइज आई है आपने बोडी को सीधा रखना है बिल्कुल स्ट्रेट ठीक है और राइट नी को बाइर के तरफ निकालना है और शोल्डर की तरफ वान पर लेफ साइड पर टू सेंट ट्वाल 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 एससाइड आपटिशन लगाने है जब यह लगाते होने इसका अपने खिया तरफ यह जेहल करना है वान टू आई नाजशन लगा है अच्छ लगाना है बोडी को बिल्कु ठीक है बिल्कु ठीक है यह तनी अच्छी एक्सराइज कि आप लोगों को यकीन नी आएगा क्योंकि सबसे ज्यादा अफेक्टिव एक्सराइज है यह लोग गर सकते हैं जिम क्योंकि यह उन्टेक्टर के विना आप लोग नहीं कर पाएंगे क्योंकि यूटूब से लेखेंगेऊए आप को समयाँआ कि जब तक आप जाएम आप यह तरफ पास नहीं पास नहींगे तब तब तो अपने पता चले दो सब sẽले यह इसगाएओ के जो हमारे पेड़ का इ आपने यह नहीं लगाना है इससे आपके यह प्रवोडी का यह जो बैक का फैट होता है यह भी इसके साथ खतम होगा पिर इसके साथ आपने लगाने हाई नीज यह चीज आपने याद रखनी है कि जब यह एक्सिस करते हो ना इस दहल लाजमी करना है कोर को लूज रखेंगे तो आपका कोर कम होगा अधरवाइस आपका कोर कम नहीं होगा इसके साथ आपने करने हैं साइड किक्स फिफ्टीन इस साइड आज के लिए हमारे पार टाइम शोर था तो इसके लिए हमें जितना बोला गया था हमने उतना वर्काउट आपको पता दिया कि इंशाला आपको तो नेक्स वीडियो में आपको अच्छे से इच्छा वर्काउट बताने के कोशिश करेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप घर ये एक्सिसाइज कर सकते हैं, हमें फीडबैक जरूर दीजेगा ताके हम वकार से मजीद भी इस तरह के टिप्स लेते रहें। तो बंस अगें, थैंक यू सो मच वकार। बहुत एक्सिसाइज करनी है, तो आप किस तरह से कर सकते हैं, अब हमें जॉइन करें आईशा ना सिर्माहरे गिजायात हैं, वो आपकी गिजा, जिसकी गिजायत खराब आपने नहीं करनी, कितनी खानी है, पानी का इस्तेमाल इस मौसम में कैसे करना है, यह हमें आईशा ब आपको बहुत बहुत मुबारिक, कैसे गुजरे एद के दो दिन? पैट खराब ना हो, इससे कैसे बतने, एद के गोश्ट से लोगों का पैट भी खराब हो जाता है? वो तब होता है जब हम उसको पहले तो ये के सही से वाश ही नहीं करते हैं चर्पी बहुत जादा लोग चर्पी में ही खाना पकाने लग जाते हैं और फिर हम उसको सही से कुक नहीं करते हैं अब सही से कुक करने से मुरादिया अगर आप तो गोश्ट के अंदर खून नजर अब जो आपने पूछा कि एड को गोश्ट कैसे खाना चाहिए खाते हम सब हैं क्रें मौडरेशन के अंधर पी estéसे मौडरेशन से मुरादिया मैं मनानी कह रही कि आपने में ही काध में में आपने ही का गोश्ट नही आपक रहाना है आपने कंसे कम झाल में बनाखना इसको बाहर किच्छन में बहुत देर नी पड़े रहने दे ती कि आपका वहां पर पड़े-पड़े खराब हो सकता है, उसकी स्रोरिश खराब हो सकती है, उसकी घजायत भी खराब हो सकती है, एंड इसके साथ जितना हो सके आप इसको बार्बीक्यू करने के बज़ाए ग्रिल करके खाएं, ठीक है, बार्बीक्यू करना उतना बुरा नहीं है, जितन इसको चरबी में पकाना बुर है, मगर बार्बीक्यू करना उतना अच्छा भी नहीं है, जितना ग्रिल करके खाना है, ठीक है, आप इद के गोश्ट को ग्रिल करके खा सकते हैं, गाय का गोश्ट, बक्रे का गोश्ट, यह भी डिफरेंस होता है, कुछ लोग धुम्बे का गोश्ट बहुत पसंद करते हैं, सो मुझी यह बता दें कि लेस नुकसान हमें किसमें हैं, बहुत जादा चिकनाई वाला गोश्ट यह परिशान करें, अच्छा अना, अगर सच बताऊना तो सच यह है कि आप टीनों में से कोई खा सकते हैं अधेली के बराबर, अब यह है सच्छ, वो मुश्किल है, यह मैं भी मानती हूँ कि वो करना मुश्किल है, बस पिर यह है कि जो उसके ऊपर चर्बी नसर आती है, आपको वो हटा दें और उसमें कोई सबजी आड करनें, अगर हो सके तो, ले जी आप एत के दिन तो यह ना के, क्योंकि यहां पर मैंने पहले बे डिसक्स किया, पिलाओ बिरियानी उसमें भी गोष्ट, सालन में भी गोष्ट और फिर बार्बीक्यू की फॉर्म में भी गोष्ट और इवन लोग सैलेड में भी डाल दें, आईशा, आईशा ने का था कि आप अच्छा गोष्ट खा के यह पीलेंगे तो आपको जो है वो हाजमें मदद हो जाएगी लेकिन यह आप कर लेंगे तो आपका खाना हजम हो जाएगा, अच्छा मुझे यह बता दे ही, पानी बहुत प्यास लगती है, आप जब कुर्बानी का खाना कोई गोष्ट खा लें कुए हम मसालों का इस्तेमाल भी ऐसे करते हैं, वो पानी पी-पी के फिर आपका ऐसे लगता है कि जैसे वोमेट हो जाएगी, एक बहुत ही फुलनेस व पर आपने कोल ड्रिंक्स या पानी बहुत जादा पी लिया है, कोशिश करें, एद के दुनों में मैं आपको इजाज़त दे देती हूं, मिंट मार्गरीटा के इस्तेमाल कर लें, मिंट मार्गरीटा डाइजेस्चन के लिए बहुत अच्छी है, हम ना लफ सोडा से डर जा मैं यह नहीं कहरी हूं कि सोडा के नुकसानात नहीं है, मैं यह कहरी हूं कि जिस तरह से हम बाकी ड्रिंक्स को इस्तमाल करते हैं, उसकी निसबत अगर आप डाइट सोडा के साथ मिंट मार्गरीटा बना लेंगे, तो यह आपको डाइजेस्चन में हेल्प करेगा, इसके न हाइडरेटिंग होता है, वह कोई हाइडरेटिंग चीज नहीं होती, बट फिर भी एक वाव फेक्टर उसके अंदर होता है, सो अब मिंट मागरीटा, इतनी से डाइट सोडा डालना है आपने, घर में जो पिंक सौल पड़ा होता है, वह डालना है, जादा सारे पुदीने क सोडा ना लसी ना पानी बलकुल ठीक है तो आपने ये अपने खाने के साथ तीन टाइम अगर गोश्ट खा रहे हैं तो इस प्रैक्टिस को कैसे देखते हैं क्योंकि सम्टाइम नाश्टे में भी लोग कहते हैं अच्छा बाइर से क्या लेकर आना है रात का सालन पड़ा इसकसाई नहीं मिलता सारा कुछ लेकिन आठ आठ दिन तक नहीं समझाता अगर तीन दिन तक आप हथेली के बराबर गोश्ट तीन वक्त खा लेते हैं तो यह आपको ज्यादा नुकसान नहीं देगा बट अगर आप इससे जादा जाते हैं तो सबसे पहले तो बढ़ेगा उसके साथ मेदे के मसाइल नॉर्मल चुडे को भी अपई है कि यह आब कभी बट गबा दो आपके मेदे के मसाइल शुरू हो जाएंगे mix को लेके सिटोंगे सै। ग करें के सुगर के पेशन इतना सफ़र क करते हैं कि मीठा भी साथ नान भी साथ को बहुत जादे की साथ थोड़ा बहुत नान रोटी हो गया, जादा सरा आपने गोष्ट खा लिया उसके साथ और साथ वेचिटिबल्स, ताकि आप गोष्ट के ऊपर बिंज ना करें, ताकि आप एक घंटे के अंदर अंदर बहुत जादा कैलोई गोष्ट से ना लें, वेचिटिबल कॉम्बिनेश अब प्रैक्टिकल लाइफ में ये मुम्किन है कि जब हमारी दावते हैं, रात के टाइम और इतने सुभा तो कुर्बान ही हुए है, अगला गहर पूरा का पूरा वो पूरे दिन गोष्ट पर सारा हैंडल कर रहा था, रात को दावत है, रात को आप जादा खा सकते हैं, ए कर दो यारा बज़े तक जागते रहना है, कम जब और थोड़ी सी वाक करना है, पूरा दिन EAST पर पूरा दिन पर पुछी पर नी बेठे रहना हमारे शो नहीं देखते रहना है, शो देखें, जडूर देखें हमारा लेकिन उसके साथ थोड़ी वॉक भी करें, यह नोग हम तोके जाना खायेंगे वो बुरा नहीं है इत. के तीन दिनों में छूट होती है आप ज़्यादा खाब भी लेंगे कोई मसला नहीं है लेकिन तीन दिन आठ दिन हफ़ता दस दिन नहीं इत के तीन दिनों में आप थोड़ा सा ज़्यादा खाब भी लेंगे तो इतना बुना मसला नहीं है पाद में नॉमल लाइफ के तरफ जब आएं तो क्योंके गर्मी का मौसम है तो फिर ये चीज़े वाकी हज़म करना मुश्किल हो जाती थैंक्यू सो मच आईशा बहुत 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 शुक्रिया नाजरे अपना बहुत सारा ख्याल रखेगा हमारी और आपकी मुलाकात होगी अब मंडे को तब तक के लिए इ अजाज़त दीजिए अपना ख्याल रखेगा अल्लाहाफेज